एक खबर आ रही थी कि Hardik Pandya अनफिट हैं, आईपीएल नहीं खेलेंगे। फिर एक ही दिन में वो अचानक से ऐसे फिट होते हैं कि वो ना सिर्फ आईपीएल बल्कि वो कहते हैं india वर्सेस अफगानिस्तान की जो टी ट्वेंटी सीरीज है उसमें भी खेलेंगे। अब दो सवाल आ गए मेरे मन में। पहले तो मुझे ये बताइए वो कौन सी मशीन थी जिससे एकदम से इतने फिट हो गए कि आईपी या तो आईपीएल भी नहीं खेल रहे थे या फिर india अफगानिस्तान की सीरीज भी खेलेंगे। वर्ल्ड कप से पहले ये आखिरी सीरीज है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, क्योंकि आईपीएल के बाद जून में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होना है। वेस्ट इंडीज और यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका मिलकर इसे होस्ट कर रहे हैं। उस टीम में Hardik Pandya एक बड़ा रोल अदा करने वाले हैं, ये हम सबको पता है। एक बहुत शानदार ऑलराउंडर हैं जो आपको बैटिंग भी देते हैं, पावर हिटिंग भी देते हैं, प्लस पावर प्ले से लेकर डेथ ओवर्स तक हर कहीं आपको बॉलिंग का ऑप्शन भी देते हैं। तो कुल मिलाकर he is a great allrounder. But सवाल ये आता है कि अब Captain कौन बनेगा? अब अगर Hardik Pandya खेल रहे हैं और ये बड़े प्लेयर्स यानी कि rohit sharma, viratkohli नहीं खेलते हैं तो फिर Captain Hardik Pandya होंगे, यही बात की जा रही है। लेकिन मुझे सवाल आता है कि भाई KL Rahul से क्या दिक्कत है? सूर्यकुमार यादव सेकंड प्रेफरेंस आप कह देंगे, चलिए ठीक है कोई बात नहीं, सूर्यकुमार यादव आपकी सेकंड प्रेफरेंस है अगर hardik अवेलेबल नहीं होते हैं तब। बट वो भी सवाल है सूर्यकुमार यादव और KL Rahul में क्या दिक्कत है? सूर्यकुमार यादव ने अभी टी ट्वेंटी सीरीज में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट चार एक से जीत हासिल की, उसके बाद साउथ अफ्रीका में एक एक से सीरीज बराबर की, चार शतक लगा दिए उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में। Rohit Sharma के बाद वही अकेले खिलाड़ी इनके पास चार शतक है india की तरफ से, और Captain रहते हुए एक एक शतक rohit sharma और सूर्यकुमार यादव के पास है, तो वो भी एक रिप्लेसमेंट हो सकते हैं। बट KL Rahul की बात करेंगे, KL Rahul का Captain से Record जब आप देखते हैं तो बहुत शानदार नजर आता है। और सिर्फ Captain, देखो एक Captain से आप क्या उम्मीद रखते हो? एक Captain वो खिलाड़ी होता है जो न सिर्फ अपना Record बल्कि अपनी टीम का Record अच्छा लेके चले। हम सबको अच्छे से पता है KL Rahul जब Captain होते हैं तो विराट कोहली का कमबैक हमने देखा है, शुभमन गिल की हमने मेडन सेंचुरी देखी है, हमने शुभमन गिल का दो सौ देखा है, हमने ईशान किशन का दो सौ देखा है, हमने आ, हमने शार्दुल ठाकुर की बेस्ट टेस्ट फिगर देखी है, हमने अर्शदीप का बेस्ट देखा, हमने आवेश खान का बेस्ट देखा, हमने अर्शदीप को पहला पंजा झटकते हुए देखा है। ये तमाम सब कुछ जो हुआ है सिर्फ KL Rahul की कैप्टनसी में हुआ है। तो india के पास जो धोनी थे, धोनी के धोनी इज अ ग्रेट लीडर है ना, और वो जब टीम के Captain होते थे तो बाकी खिलाड़ियों का बेस्ट निकल के आता था, तो वही KL Rahul के साथ भी होता है। अब जो चीज KL Rahul के साथ हो सकती है तो फिर उन्हें Captain क्यों नहीं बनाया जा सकता? भाई Hardik Pandya एक तो रेगुलर इंजर्ड रहते हैं, वो इतने कंसिस्टेंट हैं कि वो कंसिस्टेंटली इंजर्ड रहते हैं। दूसरी तरफ KL Rahul है जो लगातार क्रिकेट खेलते हैं, उनके कप्तानी में बाकी खिलाड़ी परफॉर्म करते हैं। दूसरी तरफ Hardik Pandya जो कहते हैं इट्स गुड भैया, कभी-कभी हार कर, वो बाजीगर समझते हैं ना कि हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, तो कहते हैं कभी-कभी हारना भी अच्छा होता है। दूसरी तरफ आपके पास एक खिलाड़ी है जो खिलाड़ियों का बेस्ट निकलवा के देता है, वो खिलाड़ी जिसके अंडर में हर कोई परफॉर्म करता है। तो ऐसे में उस खिलाड़ी को Captain क्यों नहीं बनाया जाना चाहिए? वो मैच्योर है, उसके पास एक्सपीरियंस है, अच्छा खासा सब कुछ है, फिर Hardik Pandya को इतनी तवज्जो क्यों दी जा रही है? क्या वो एमआई से खेलते हैं इसलिए उनको इतनी तवज्जो दी जाती है?
या फिर कुछ और कुछ और लॉजिक है, या मुंबई लॉबी अभी भी क्रिकेट में एक्टिव है? आपको क्या लगता है, क्या वाकई में KL Rahul को रोहित के बाद अगला Captain होना चाहिए या फिर Hardik Pandya ही सही है? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। जाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं।